Hello, I am SunilGuleria और आज हम डिस्कस करने वाले हैं कि JavaScript में हम ऑब्जेक्ट्स कैसे बना सकते हैं। uh, सबसे पहले हमें ये नॉलेज होना चाहिए कि ऑब्जेक्ट क्या होता है और फिर हम उसको स्टडी कर सकते हैं कि हम JavaScript में ऑब्जेक्ट कैसे बना सकते हैं। सो, uh, मैं कोडिंग विंडो में ही चलता हूँ कि अगर हमें ऑब्जेक्ट बनाना है तो ऑब्जेक्ट कैसे बना सकते हैं। सो, आप जो आपका फोल्डर है उसमें जाके आप एक न्यू फाइल बनाइए एंड उसका कोई नाम रख सकते हैं जो आपको ठीक लगे। So let's suppose I am using here what creating objects dot H T M L के थ्रू कर रहे हैं हम, ताकि दोनों तरह के यूज़र्स के लिए ठीक रहे, जो फ्रेशर है बिगिनर है वो भी कर सकता है। अदरवाइज़ हम डॉट जे एस फाइल बना के उसको कंसोल में भी यूज़ कर सकते हैं। सबसे पहले आपने एक्सक्लेमेशन लगाना है और यहाँ पर आप जैसे एक्सक्लेमेशन लगाते हैं तो हमारे पास एक ऑटोमेटिक कुछ जो कोड रेगुलर यूज़ होता है वो कोड आपके पास आ जाता है। सो, यहाँ पर मैंने कहा क्रिएटिंग ऑब्जेक्ट्स, ये हमने टाइटल दे दिया है और यहाँ पर आप जाके एच वन यूज़ कर सकते हैं और आप कहेंगे that is what creating objects in JavaScript. कोई भी आप हेडिंग दे सकते हैं और बिल्कुल ईजिली और कंफर्टेबल आप रहें और आपकी कोशिश रहनी चाहिए कि आप बड़े ध्यान से देखें इसको। आ, इस टॉपिक को पढ़ने से पहले आपके पास ये नॉलेज होना चाहिए कि फंक्शंस क्या होते हैं, ऑपरेटर्स क्या होते हैं और ऑब्जेक्ट्स भी अगर आप कहीं सी सी प्लस प्लस वगैरह सीख के आए हैं तो आपको ऑब्जेक्ट्स का भी नॉलेज होना चाहिए। अब हम जानते हैं कि अगर हमें JavaScript का कोड लिखना है तो हम हेड में जा सकते हैं, आप बॉडी में भी लिख सकते हैं लेकिन जनरली हम हेड में लिख रहे हैं। सो, अब ये एक स्क्रिप्ट टैग मैंने लगाया है, यहाँ पर हम अपने JavaScript का कोड ऐड करेंगे। अब अगर हम इसको यूज़ करना चाहते हैं तो मैंने एक बटन लगाना है और उसके ऊपर on click is equal to एक फन वन हम कॉल कर लेते हैं, फंक्शन वन कॉल कर लेते हैं और यहाँ पर हम कह देते हैं उसको creating object. So we can say creating object. और जब हम इस ऑन क्लिक करेंगे, इस फंक्शन के ऊपर क्लिक करेंगे तो वो एक फंक्शन हमारे पास होना चाहिए। वो फंक्शन मैं यहाँ पर डिफाइन कर रहा हूँ, फंक्शन फन वन, और इस फंक्शन में हम वो ऑब्जेक्ट्स क्रिएट करने की कोशिश करेंगे। यहाँ पर आप कमेंट डाल सकते हैं, that is end of function fun one. अब यहाँ ऑब्जेक्ट क्रिएट करना है तो ऑब्जेक्ट की पहले हमारे पास डेफिनेशन होनी चाहिए या हमारे पास कुछ थ्योरेटिकल पार्ट होना चाहिए कि ऑब्जेक्ट होता क्या है। तो अगर आप ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग लैंग्वेज सीख के आए हैं तो आपको ऑब्जेक्ट्स समझना बहुत आसान है, नहीं तो आपकी कोशिश रहनी चाहिए कि सबसे पहले आप ऑब्जेक्ट की इमेजिनेशन करो, ऑब्जेक्ट होता क्या है। सो, ऑब्जेक्ट को समझना है तो आपके पास रियल लाइफ में आप कंपैरिजन करो कि ऑब्जेक्ट हमारे पास होता है कि कोई भी एंटिटी जिसकी हमारे पास प्रॉपर्टीज़ और फंक्शनैलिटी होती है। तो मैं यहाँ पर कोड आपको लिखने की कोशिश करता हूँ। एक पॉइंट आपने और माइंड में रखना है, अगर आप उसको समझें कि मैं यहाँ पर आपको कोशिश करता हूँ एक्सप्लेन करने की। अगर हम यहाँ पर दो टर्म हमारे पास आएंगी, एक टर्म आ जाती है हमारे पास ऑब्जेक्ट की, ऑब्जेक्ट क्या है, तो दूसरी टर्म हमारे पास आती है कि एक ऑब्जेक्ट होता है और दूसरी टर्म हमारे पास आती है that is creating class also. Means हमारे पास दो टर्म्स हैं, एक टर्म आ गई आपके पास ऑब्जेक्ट और दूसरी टर्म आपके पास आती है that is class term. अब ऑब्जेक्ट और क्लास में भी डिफरेंस होता है। अगर आप इसको स्टडी करते हैं कि ऑब्जेक्ट क्या है और क्लास क्या है, सो ऑब्जेक्ट जो है वो हमने वैसे जो स्टूडेंट्स पीछे सी प्लस प्लस और जावा करके आते हैं उनके लिए तो आसान है, लेकिन जो नया है उसको थोड़ा सा कोशिश करनी पड़ेगी। तो इसका थ्योरेटिकल पार्ट हमें पहले पता होना चाहिए, उसके बाद हम प्रैक्टिकल कर रहे हैं। मैं यहाँ पर एक आपको ब्रीफ एक्सप्लेनेशन दूंगा इसका कि ऑब्जेक्ट क्या है और क्लास क्या है। तो जो ऑब्जेक्ट है that is actually the existence of class, existence of class कि वो क्लास की एग्जिस्टेंस है। तो मैंने आपको क्या टीच करना है यहाँ, मैंने आपको यहाँ पर एक ऑब्जेक्ट बनाने सिखाना है सबसे पहले, उसके बाद हम क्लास भी बनाएंगे। जब हम क्लास बनाएंगे तो उस क्लास के हमारे पास कई ऑब्जेक्ट्स हो सकते हैं, उसका ऑब्जेक्ट वन भी हो सकता है और उसका फिर हमारे पास ऑब्जेक्ट टू भी हो सकता है और ऑब्जेक्ट उसके हमारे पास नंबर ऑफ ऑब्जेक्ट्स हो सकते हैं। लेकिन javascript जो है, बड़े ध्यान से सुनना आपने कि जब हम javascript की बात करते हैं तो javascript हमें फैसिलिटी देता है कि आप दोनों ही बना सकते हैं, आप डायरेक्ट ऑब्जेक्ट भी बना सकते हैं और आप एक क्लास बना के भी उसके ऑब्जेक्ट्स बना सकते हैं। लेकिन आपने ये भी ध्यान रखना है कि जो javascript है, जब ये javascript हमारे पास एग्जिस्ट किया है तो ये स्टार्टिंग से ही जो है वो true object oriented programming language नहीं है। It means कि जो javascript है वो जब स्टार्टिंग में javascript exist किया है तो ये ऑब्जेक्ट बेस्ड था। ऑब्जेक्ट बेस्ड का मतलब है कि ये ऑब्जेक्ट्स को यूज़ करता है, लेकिन ये from the first day object oriented नहीं है। तो इसमें से आपके दोनों जो फीचर्स हैं वो एग्जिस्ट करते हैं। ये ऑब्जेक्ट्स भी बनाने में हेल्प करता है और ये क्लासेस के थ्रू भी ऑब्जेक्ट्स बनाने में हेल्प कर रहा है। जैसे आपको कई वीडियोज़ में ये कहा गया है कि जो जावा के लेटेस्ट वर्जन आ रहे हैं, जिसको E S five, E S six हम कह रहे हैं, उसमें हमारे पास क्लासेस बनाने की फैसिलिटी भी मिल रही है। अभी जो हमने ये कोड लिखना है इसमें हम जावा का javascript में ऑब्जेक्ट बना रहे हैं, ना कि हम क्लास बना रहे हैं। अगर आपने ऑब्जेक्ट बनाना है तो आप ऑब्जेक्ट बनाने के लिए क्या यूज़ कर सकते हैं? आप, आप जानते हैं कि आपके पास वी ए आर होता है, वी ए आर, और आप यहाँ एक वेरिएबल बना सकते हैं that is student, और करली ब्रैकेट्स आपने लगानी है। आपने यहाँ रिकॉल करना है कि हमने कई बार V A R, A R R, array is equal to, तो हमने स्क्वायर ब्रैकेट्स भी लगाई थी। जब हम स्क्वायर ब्रैकेट्स लगाते हैं तो हमारे पास वो आ जाता है कि, आ, वो एरे बनता है। अभी हम जो जब करली ब्रैकेट्स लगाते हैं तो करली ब्रैकेट्स लगाने का मीनिंग है कि इसके अंदर जो हम बनाने वाले हैं वो एक ऑब्जेक्ट बन सकता है।
तो मैंने स्टूडेंट नाम का ऑब्जेक्ट बनाना है जिसमें नेम आ जाएगा। इसको name it it is its property. अगर ये प्रॉपर्टी है तो इसको सेपरेट करने के लिए आपका कॉलन होता है और नाम के बीच में आप एक नाम लिख सकते हैं, जो भी आप नाम इसमें इनपुट करना चाहते हैं। कॉमा करेंगे, फिर आप रोल नंबर करेंगे। जो बच्चा सी करके आया अगर, तो उसको पता है एक स्ट्रक्चर होता है, ये बिल्कुल स्ट्रक्चर की कॉपी है। That is how we can create the structure in what, that is in JavaScript. तो रोल नंबर आ गया। रोल नंबर जो है, अगर आप इसको इंटीजर रखना चाहते हैं, जो वैल्यू इंटीजर होती है या पॉइंट्स में होती है, उसको आप बिना डबल कोट्स के भी लिख सकते हैं, क्योंकि डबल कोट्स में लिखेंगे तो वो स्ट्रिंग ट्रीट की जाती है। इसके बाद आप एक और फील्ड ले सकते हैं, that is known as fee. और फीस जो है वो आप जो फीस आप यहाँ मेंशन करना चाहते हैं वो मेंशन कर दीजिए। और आप यहाँ ट्वेंटी फोर थाउजेंड मैंने फीस दे दी है। अब ये हमें एक और फैसिलिटी देता है कि मान लीजिए यहाँ पर आप लिखते हैं डिस्प्ले, और ये जो डिस्प्ले मैंने लिखा कॉलन किया है, और कॉलन करने के बाद मैंने एक कीवर्ड लगाया फंक्शन, और इसमें राउंड ब्रैकेट्स लगा दी और करली ब्रैकेट्स और करली ब्रैकेट्स क्लोज। और यहाँ पर अगर आप कमेंट डालना चाहते हैं तो आप कह सकते हैं end of what, end of function display, कि मैं, क्योंकि जो ऑब्जेक्ट होता है उस ऑब्जेक्ट के अंदर हमारे पास प्रॉपर्टीज़ भी होती हैं और उसके अंदर हमारे पास फंक्शन भी होता है। सो, ये जो मैंने बनाया है name is equal to Sunil, roll number is equal to one double seven and fee is equal to this, these are known as the properties. And उसके अंदर अगर फंक्शन बनाना है तो ऐसे हम फंक्शन भी बना सकते हैं। इस फंक्शन के अंदर अब हमें बॉडी लिखनी है इसकी। अब बॉडी में आप जो भी लिखना चाहते हैं वो लिखिए। मैंने यहाँ लिख दिया रिटर्न, कि ये रिटर्न करेगा फंक्शन। क्या रिटर्न करेगा, तो पहले ये रिटर्न कर देगा, डबल कोट्स लगाए मैंने और मैंने लिखा नेम और कॉलन लिख दिया, और ये एज it is print होगा, वहाँ प्लस कर दिया मैंने। और अब मुझे ये जो नेम प्रॉपर्टी लेनी है, ये नेम प्रॉपर्टी जो है वो स्टूडेंट ऑब्जेक्ट की है, और अगर मैंने ऐसे नेम लिख दिया तो इसको पता नहीं चलेगा कि ये नेम जो वेरिएबल है this is the local variable of the function और क्लास का वेरिएबल है, ये सॉरी ऑब्जेक्ट का वेरिएबल है। अगर ऑब्जेक्ट का वेरिएबल मेंशन करना है तो हमने दिस लगाना है, this dot name. This dot name लगाने का मीनिंग है, अगर आप इस फंक्शन में अगर ऐसे लेते name is equal to let's suppose that is Ajay. अब ये जो name is equal to Ajay रखा है तो ये एक JavaScript कहता है कि आप एक वेरिएबल बना सकते हैं और ये जो नेम है ये इस लोकल इस फंक्शन का वेरिएबल है। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि मुझे ये वाला नेम एक्सेस करना है। अगर ये वाला नेम एक्सेस करना है तो आपने उसके साथ दिस लगाना है, क्योंकि दिस जो होता है that is the reference of the current object. तो ये, ये जो रेफर करता है वो इस नेम को रेफर करता है। तो this dot name लगाएंगे तो ये वाला नेम चलेगा, और अगर आप खाली नेम लगाएंगे तो आपका जो लोकल फंक्शन के अंदर वेरिएबल होगा उसको वो रेफर करेगा। इसके लिए हमारे पास लेट भी आता है, उसको भी हम यूज़ कर सकते हैं। अब हमने क्या किया, this dot name कर लिया, ये नेम को प्रिंट करेगा और प्लस कर दीजिए आप, और प्लस के बाद आप डबल कोट्स में लिखिए रोल नंबर। अब ये रोल नंबर भी हमें कौन सा चाहिए, ये रोल नंबर भी हमें ऑब्जेक्ट वाला चाहिए, तो आप यहाँ प्लस कर दीजिए और प्लस करने के बाद आपने यहाँ पर आ, इसके साथ आपने this dot फिर रोल नंबर करना है। अब मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ, this dot roll number करना है और यहाँ this dot roll number करने के बाद फिर प्लस करिए आप और रोल नंबर के बाद आ जाएगा क्या, फ़ी। और फ़ी भी आप स्पेसिफाई कर दीजिए। अब फ़ी हम किसके साथ स्पेसिफाई करेंगे, तो आप फिर प्लस लगाइए और यहाँ पर हम लगा देंगे that is this dot fee और यहाँ पर रिटर्न कर दिया हमने और रिटर्न करने के बाद हम इसमें सेमी कॉलन लगा देते हैं एंड में। अब जो आप यहाँ कोड लिख रहे हैं, आपने एक फंक्शन बनाने की कोशिश की है कि आप फंक्शन बना रहे हैं यहाँ, ये फंक्शन मैंने बना लिया और यहाँ पर मेरा फंक्शन का एंड हो गया है, that is end of, हाँ ये हमारा एंड जो है वो किसका है, ये देखिए यहाँ पर ये ध्यान रखना है, एक हमारा स्टूडेंट जो ऑब्जेक्ट शुरू हुआ है और ये जो है ये हमारा एंड ऑफ what, ये एंड ऑफ डिस्प्ले फंक्शन है और ये एंड ऑफ what object हो गया और ये एंड ऑफ फंक्शन हो गया। अब मेरे पास कंट्रोल एस करेंगे हम इसको, अब हम इसको कॉल करेंगे तो on click is equal to fun one किया है, जैसे हम फन वन पे क्लिक करेंगे ये चलेगा। और अब हमने इसको यूज़ कैसे करना है, इसको यूज़ करने के लिए हम क्या करने वाले हैं, तो जहां आपका ऑब्जेक्ट खत्म हुआ है यहाँ पर आ जाइए और यहाँ पर आप इसको डिस्प्ले करना चाहते हैं। डिस्प्ले करने के लिए दो तीन तरीके हैं, एक आप डॉक्यूमेंट डॉट राइट लिख सकते हैं और डॉक्यूमेंट डॉट राइट करके मैंने क्या करना है, स्टूडेंट डॉट, अब स्टूडेंट डॉट क्या करना चाहते हैं आप, तो स्टूडेंट डॉट करके हम उसका फंक्शन को कॉल कर सकते हैं। ये डिस्प्ले वाले फंक्शन को आप कॉल कर लीजिए, सेमी कॉलन लगाइए, आजकल सेमी कॉलन की भी ज़रूरत नहीं है वैसे। आ, अब एक तो ऐसे कर सकते हैं, दूसरा अगर आप चाहें कि इसकी एक और प्रॉपर्टी कॉल करना चाहते हैं तो डॉक्यूमेंट डॉट राइट करिए, ये आपका डिस्प्ले करेगा। और क्या हमने कॉल करना है, स्टूडेंट डॉट आप नेम को कॉल कर सकते हैं, आप नेम कॉल करिए, सेमी कॉलन लगाइए, कंट्रोल एस करिए और अब आप राइट क्लिक करके इसको ओपन इन डिफ़ॉल्ट ब्राउज़र करिए और आप चेक कर सकते हैं। जब आपका डिफ़ॉल्ट ब्राउज़र में आता है आप इस पर क्लिक करिए क्रिएट ऑब्जेक्ट, तो आप देखेंगे कि नेम आपके पास आ गया सुनील, रोल नंबर आपके पास आ गया ये जो one double seven and fees जो है वो आपके पास आ जाती है कि उसकी फ़ीस आनी चाहिए, ये हमारे पास फ़ीस आ गई। और ये वाला जो सुनील है ये हमारा किससे आया है, ये जो एंड में हमने एक और वेरिएबल लगाया है डिस्प्ले करने के लिए स्टूडेंट डॉट नेम। तो ये था एक तरीका कि how we can create the object. अब आपने यहाँ ध्यान रखना है कि ये ऑब्जेक्ट है, ये क्लास नहीं है, तो इसका एक ही इंस्टेंस बनना है क्योंकि ये itself it is one object. अब हम चाहते हैं कि अगर हम क्लास भी बनाना चाहें तो हम क्या कर सकते हैं, तो हम इसको कॉपी करेंगे यहाँ पर, इसको आप कॉपी कर लीजिए कंट्रोल सी और आप यहाँ जाइए कंट्रोल we और इसमें हमने फन टू लगा देना। फन टू मीन्स उसके अंदर जो हम कोडिंग लिखने वाले हैं वो क्लास की कोडिंग लिख सकते हैं, क्लास कैसे बनाई जाती है। अब यहाँ जाइए आप और आप यहाँ एक और फंक्शन बना दीजिए, function and that is what, that is fun two. अब मुझे इस फन टू फंक्शन को कॉल करना है, यहाँ पर आप लगा सकते हैं that is end of fun two function. और इसके अंदर अब क्लास क्रिएट करनी है तो क्लास क्रिएट करने के लिए क्लास कीवर्ड है और आप क्लास का नाम दे दीजिए स्टूडेंट। और हम जानते हैं कि क्लास जब बनाते हैं तो करली ब्रैकेट्स लगाएंगे।
यहाँ पर हम कमेंट में कह सकते हैं end of class student, right. So ये आप मेंशन कर दीजिए। अब जब क्लास आप बनाते हैं तो उसमें वो कहता है कि देखिए class concept we are not going to explain over here. So class में हमारे पास एक कंस्ट्रक्टर बनाता है। JavaScript की जो क्लास है that is not full fledged class, right, because ये एक जो exact object oriented programming language होती है उस जैसी नहीं है, लेकिन it is implementing slow and steady. तो आपके पास एक फंक्शन आपको कंपलसरी बनाना पड़ता है, जिस फंक्शन को हम कहते हैं कंस्ट्रक्टर फंक्शन। तो आप एक कंस्ट्रक्टर फंक्शन बनाइए करली ब्रैकेट्स लगा के, और इसके अंदर अब ये जो कंस्ट्रक्टर फंक्शन बनाना है, अगर आप आर्ग्यूमेंट्स देना चाहते हैं तो दे सकते हैं, अदरवाइज this dot आप नेम is equal to, और यहाँ पर आप एक नेम दे दीजिए, मैंने मान लीजिए अजय नेम दे दिया। ये एक प्रॉपर्टी बन रही है आपकी, this dot roll number जो हमने ऊपर किया है वैसा ही है। Roll number is equal to what आपने दे देना है, यहाँ पर रोल नंबर दे दीजिए कोई, जैसे मैंने आपको पहले भी दिया था वन डबल सेवन। अगर आप इंटीजर रखना चाहते हैं तो क्या आप डबल कोट्स हटा देंगे इसके? यस, बिल्कुल हटा देंगे। सो फिर हम लिखेंगे this dot name roll number fee डाल दीजिए आप, और फीस is equal to आप कोई ना कोई फीस सेट कर दीजिए, आप सेमी कॉलन कर दीजिए। अब ये मेरा कंस्ट्रक्टर बन गया। जब भी हमारा जो क्लास का ऑब्जेक्ट बनेगा तो ये कंस्ट्रक्टर ऑटोमेटिकली कॉल हो जाता है। ये हमें ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड से एक प्री रिक्विजिट नॉलेज है। उसके बाद अगर हम इसमें कोई फंक्शन बनाना चाहते हैं तो आप फंक्शन बना सकते हैं। जैसे मैंने एक गेट डेटा फंक्शन बनाना है तो आप एक गेट डेटा फंक्शन बनाइए, करली ब्रैकेट शुरू करिए। गेट डेटा का मतलब है कि अगर आप इसमें डेटा चाहते हैं कि डेटा लेना है कस्टमर से, यूज़र से जो इसको यूज़ करेगा, तो मैंने एक वेरिएबल बना लिया नेम, मैंने एक वेरिएबल बना लिया रोल नंबर, और मैंने एक वेरिएबल बना लिया फीस। अब ये जो रोल नंबर फीस हमारे पास वेरिएबल्स हैं, ये इसके लोकल वेरिएबल्स हैं। अगर आप चाहते हैं कि क्लास के वेरिएबल्स को असाइन करना है तो this dot name is equal to ये नेम लोकल वेरिएबल कर देंगे, और then this dot roll number is equal to वो रोल नंबर वेरिएबल सेट कर देंगे, और this dot fee is equal to that is fee variable हम सेट कर देंगे। यहाँ पर हम जो कोड लिख रहे हैं वो एक फ्रेशर के लिए नहीं है, उसको दिस का पता होना चाहिए, उसको फंक्शंस का पता होना चाहिए, क्लासेस का। तो और आप वीडियोस कंसल्ट कर सकते हैं to understand the fundamentals of what that is the JavaScript. यहाँ पर हम स्पेसिफिक क्लास कैसे बनाते हैं और क्लास बना के हम मल्टीपल ऑब्जेक्ट्स कैसे बना सकते हैं, या फिर हम डायरेक्ट ऑब्जेक्ट कैसे बना सकते हैं JavaScript में। अब ये हमने गेट डेटा एक फंक्शन बना लिया है, इसका ये एंड हो गया। यहाँ गेट डेटा का एक फंक्शन और बनाना चाहते हैं। आ, वैसे तो इसको गेट डेटा नाम रखने की बजाय सेट डेटा करिए, अगर आप, क्योंकि हम सेट कर रहे हैं। गेट डेटा हम अब बना लेते हैं। गेट डेटा गेट करना है, गेट करने के लिए हम क्या करने वाले हैं, हम देखिए अगर आप यूनिवर्सल फंक्शन बनाना चाहते हैं तो मोस्टली रिटर्न होता है, तो आप रिटर्न कर सकते हैं। रिटर्न क्या करना है आपने, this dot name. अगर आपको लगता है कि बीच में आपने एक स्ट्रिंग में स्पेस डालना है, स्पेस डाल दीजिए, प्लस करिए, this dot roll number कर दीजिए और फिर एक प्लस डाल दीजिए, फिर आप स्पेस डाल दीजिए, या कॉमा डालना है कॉमा डाल दीजिए, और उसके बाद रोल नंबर के बाद प्लस करके हम कर देंगे this dot Name, roll number and fees, and then you can say semicolon. So uh, now in this code we are trying to learn that is how we can create the class in JavaScript. So we have constructor also, and remember one thing, we don't have here the function overloading. हम ऐसा नहीं कर सकते कि कंस्ट्रक्टर जो है डिफ़ॉल्ट बना लीजिए, एक पैरामीटराइज आप बनाना चाहते हैं। अगर पैरामीटराइज बनाना है तो पैरामीटराइज बना लीजिए, डिफ़ॉल्ट बनाना है तो डिफ़ॉल्ट बना लीजिए, लेकिन दो कंस्ट्रक्टर आपके पास डायरेक्ट इसमें नहीं चलने वाले हैं। हमने यहाँ फंक्शंस भी बनाना शुरू किए, इस तरह से आप कई फंक्शंस इसमें बना सकते हैं। Now the next question is what, how to use it. So हमने ये जो क्लास बनाई है, इस क्लास को आप फंक्शन लेवल पे भी बना सकते थे और इस क्लास को आप बाहर स्क्रिप्ट लेवल पे भी बना सकते हैं। अगर हम स्क्रिप्ट लेवल पे बनाते हैं तो उसको सारे फंक्शंस में हम यूज़ कर सकते हैं। अब हम क्या करना चाहते हैं कि यहाँ पर जो, जो मेरा ये क्लास खत्म हुई है, now I want to use, suppose what I want to use the object of this class. तो हमें पता है कि JavaScript में वी ए आर कर सकते हैं, हम एस टी कर सकते हैं, is equal to कर सकते हैं, न्यू कर सकते हैं, और हमारी क्लास का नाम क्या है, स्टूडेंट हमारी क्लास का नाम है। सो वील ट्राई here कि हाँ स्टूडेंट अगर हम बनाते हैं और यहाँ पर जो स्टूडेंट, अ, कहीं ना कहीं से क्लासेस एंड ऑब्जेक्ट्स पढ़ के आया है तो वो न्यू को जानता है कि new is use to allocate the memory on free store, और उसके आगे हम डेटा टाइप दे देते हैं। तो यहाँ पर हमारे पास जो है डेटा टाइप हमारी क्या है, that is the class, और क्लास है तो इसको कैपिटल एस कर सकते हैं आप, कैपिटल एस कंपलसरी नहीं है, लेकिन this is naming convention, so आप यहाँ पर भी इसको स्टूडेंट कैपिटल कर सकते हैं, स्टूडेंट, और ये इसने मेमोरी एलोकेट कर दिया और हमारा कंस्ट्रक्टर जो है वो डिफ़ॉल्ट आर्ग्यूमेंट्स वाला, अ, ही है कि उसमें आर्ग्यूमेंट्स नहीं है, तो बाय डिफ़ॉल्ट वो ऐसे सेट कर देगा। अब ये जो बना है इसके बाद मैं डायरेक्ट यहाँ पर कॉल करना चाहता हूँ, एक आप अलर्ट लगाना चाहते हैं अलर्ट लगा लीजिए, और अलर्ट में हम एस टी डॉट और हम गेट डेटा को कॉल कर लेते हैं। गेट डेटा अगर हम कॉल करते हैं तो, आ, जब इसको कॉल लगेगी तो वो करेगा क्या, वो एक इसका ऑब्जेक्ट बनाएगा, और जब ऑब्जेक्ट बनाएगा तो कंस्ट्रक्टर है, डिफ़ॉल्ट कंस्ट्रक्टर है या कंस्ट्रक्टर विदाउट आर्ग्यूमेंट्स है, तो ये वाला कोड हमारा एग्जीक्यूट हो जाएगा, उसमें name, roll number, fees store हो जाएगा, और जैसे ही हम गेट डेटा को कॉल करेंगे तो वो नेम, रोल नंबर, फीस हमें रिटर्न करेगा। तो अलर्ट में हमारा ये मैसेज आना चाहिए अगर कोई समस्या नहीं आती है तो। अब इसको रन करना है तो आप राइट क्लिक करके वही ओपन इन डिफ़ॉल्ट ब्राउज़र पे क्लिक करेंगे, और जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे ये यहाँ चला जाता है। अगर आप क्लिक करके आए तो लोड होगा, मैंने क्लिक नहीं किया था तो मैंने इसको रीलोड किया। अब आप इस पर क्लिक करिए क्योंकि क्रिएटिंग ऑब्जेक्ट, क्रिएटिंग ऑब्जेक्ट दोनों सेम आ रहे हैं। अब हम इसका क्या कर सकते हैं, यहाँ पर आप चेंज कर दीजिए creating what, creating object what using, using class कर दीजिए कि मैं तो क्लास के थ्रू बना रहा हूँ जो फन टू है, तो आप इसको सेव करके आए हैं, सेव करना ज़रूरी है, सेव करिए, फिर ऑल टैब कर दीजिए, रिफ्रेश करिए, क्रिएटिंग ऑब्जेक्ट यूजिंग क्लास हो गया। इस पर क्लिक करते हैं आप तो ये आपके पास Ajay one double seven and twenty five thousand आपके पास आउटपुट आ जाती है। तो ये था कि JavaScript में आप जो ऑब्जेक्ट्स बना सकते हैं वो ऑब्जेक्ट्स दो तरह से बना सकते हैं। एक आप डायरेक्ट ऑब्जेक्ट बना सकते हैं, करली ब्रैकेट्स को ध्यान में रखना है, और इसमें इसे हम वैल्यू कहते हैं, इसे हम की कहते हैं और इसको हम वैल्यू कहते हैं।
सो JavaScript में ये की वैल्यू की वैल्यू की फॉर्म में हम इसमें डेटा जो है वो स्टोर कर सकते हैं और यहाँ पर हम वो क्लासेस भी क्रिएट कर सकते हैं। Now in suppose the latest JavaScript जो वर्जन्स हमारे पास आ रहे हैं उसमें हमारे पास क्लासेस क्रिएट करने का भी हमारे पास फैसिलिटी है। इवन अब हमारे पास ये ऑप्शन भी आ रही है कि हम how we can extend the classes also. So it was all about the fundamentals of what that is how we can create objects, वो डायरेक्ट ऑब्जेक्ट और आप क्लास के थ्रू ऑब्जेक्ट कैसे बना सकते हैं। So thanks for watching, see you in the next video, thank you very much.